चलिए आईए question number two देख लेते हैं ना साथ के साथ upload पे भी मैं लगाता जा रहा हूं ताकि फटा-फट मिल जाए question number two जो हमारा था final account का question था इसका पूरा solution में ने कर दिया है इस question में क्या point था समझने वाले जो बच्चे confuse हो रहे थे वह चीज़ मैं clear कर देता हूं पहला point कहता है the company इसका 10,000 था authorized capital 100 रुपय का 400 शेयर इशू किये थे 50 यानि 20,000 रुपय शेयर capital में आएगा जो कि आपको यहां भी 20,000 दिख रहा है इससे इसका कोई लेना देना नहीं ह मुद्दे की बात है depreciation provide करना land and building पे कहता है straight line करना है straight line cost पे लगता है तो cost यहां पे दे रखा था तो इसके उपर 5% चार्ज करना है that is 15% जो की 1500 रुपय आएगा जो की मैंने चार्ज करके दिखाया है दूसरा furniture और इस पर बोलता है on the reducing balance यानि यह WDV की बात करता है तो जो balance दे रखा है में furniture furniture पर furniture पर कर देंगे जैसे 800 depreciation इसी पर डारेक्ट 10% लगा देंगे और machinery इसी पर डारेक्ट 10% लग जाएगा इसके उपर cost की कोई बात नहीं है क्योंकि यह देमनी सिंग बैलेंस यह ध्यान देने वाली बात थी 500 रुपए का बेड़ेट्स हो गया हमारा ठीक है 500 रुपए का बेड़ेट्स वह डेटर में से माइनस अधर expense में चला जाएगा प्रवाइड 2500 रुपए आपको 2500 रुपए audit fees करना है पहले ट्राइल बैलेंस में नहीं थ तो सारा outstanding होगा other expense में चला जाएगा एक outstanding expense में चला जाएगा income tax provide करना है तो सिंपल सी बात है एक P&L में से माइनस हो जाएगा statement profit and loss और दूसरा कहां चला जाएगा सर दूसरा हमारा यह चला जाता है जाके आपका क्योंकि provision for tax का एक head अलग से बनता है insurance prepaid prepaid insurance 80 रुपीज का था तो 80 रुपीज का prepaid insurance था तो insurance extent to 80 अब यहां पर insurance की बात करें insurance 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 rent rate and taxes insurance दे रखा था कहां गया कहां गया कहां गया यह रहा है यह जो 280 दे रखा था ना इसमें से 80 minus हो जाएगा इसमें से 80 minus हो जाएगा और 200 रुपे बच जाएगा other expense में और 80 चला जाएगा assets में यह मैंने solution में prepaid expense को मैं माइनस करना भूल गया तो वह कर लेजिएगा जिससे कि आपका answer accurate आजएगा मैं समझा दूंगा अभी आप ध्यान दीजिएगा इसके बाद transfer GR को करना था कर सकते हैं इसको करना था purpose dividend paid कह रहा है तो paid का मतलब 8% paid करेंगा सर किसके उपर रहेगा उसके उपर 8% होगा तो जो मुझे correction लगाना है एक दो मुझे point अभी जैसे पढ़ते पढ़ते पता चला तो वो चीज़े मैं discuss करता जा रहा हूं यह था हमा कि देखिए एक इसके अंदर मैंने कहा कि रेंट जो है न यहां से 80 माइनस कर दीजिएगा तो यहां पर 1750 जो है वो आ जाएगा हमारा 1600 कुछ आ जाएगा जो भी तो यह adjustment कर लीजिएगा ठीक आप इसके बाद एक prepaid रेंट आ जाएगा ठीक है न एक prepaid रेंट आ जाएगा तो यहां पर जो balance sheet बना रखा है न हमने statement profit and loss में तो जाएगा एक नीचे आ जाएगा आपका other assets का एक न यहीं पर आ जाएगा other assets other current assets वहां पर डाल दीजिएगा prepaid और यह आ जाएगा 80 जिससे क्या रहेगा हमारा इसके आने के बाद यह पूरा-पूरा full desert में आ जाएगा हम यहां पर आ जाएगा that is हमारा answer होगा 44100 का ठीक है इसको correct कर लिजिएगा नहीं तो मैं correct करके भी दुबारा PDF अपलोड कर दूँगा ठीक है जनर is a provision for doubtful यह अधर income में डालिएगा आप अधर इंकम में काफी बच्चे confused होते हैं तो इसे अधर इंकम में डालना है अपने प्लांटेट मसिंडी प्रेमिसिस यहां ओपनिंग स्टॉक दे रखा है ट्रेड डिसीवेबल गुडविल बेड़ेट्स कैश बैंक इंट्रिम डिविडेंट क्या होगा सर रिदर्वेंट सर्प्लस में से माइनस हो जाएगा यह ठीक है शायद से अब मुझे परचेज दे रखा है आपको प्रेलिमिनरी एक्समेंस दे रखा है सेलरी दे रखा है वेजिस इंट्रस और बता दूं यहां पर इंट्रस और डिवेंचर मैंने निकालके दिखाया है क्योंकि दस अजार के उपर आठ सो बनता है और सवाल में यहां प आपता है बारती है 36 तो अगेन इसके उपर एक असी का फिर से एक रूड इंट्रस रह जाएगा ठीक है अड्मिस्टेशन एक्समेंस से प्रिंटिंग अनिस्टेशनरी है कहता है आपको बैलेंशीट बनाना है स्टॉक दे रखाए आपको वैल्यूवेशन दो जगए एंट एक्समेंस रिटनफ का मतलब सारा का सारा सार्त डिया दे रख्या धर यह माला आपको बात इंकम टेक्स जो भी प्रॉफिट आता है उसके उपर हमने धेड़ सारे कुश्चन की है ट्रांसफर जनर्रिजब में करना डारेक्टर ने कहा के डारेक्टर पर्पोस डिविडेंट तो यह आपका कुछ भी नहीं होगा यह कौंटेंजिंट लाइबिटी है तो कौंटेंजिं यह कुश्चन नमबर हमारा दो था अपको दो भी समझ में आ गया होगा आप ध्यान से सुनिएगा जो मैं बोल रहा हूं जिसने क्लास देख रखे सारे उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं उसको सब कुछ समझ में आ जाएगा